हेलो फ्रेंड्स, आप सभी दोस्तों का Technical मंच के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। तो जैसे कि आप देख रहे हो थंबनेल, आईटी वाले साथ, आईटी के जो भी साथी हैं उनके लिए स्पेशल ये वीडियो है। एलम की जो वैकेंसी है जिसके अंदर आप सभी को पता है यूएच और डीएच के अंदर है। डीएच की क्लियर हो गई और यूएच की जो पेंडिंग है अभी काफ़ी बड़ा मुद्दा बना हुआ है इसके ऊपर क्वालिफिकेशन को लेकर। इस पर हम चर्चा करेंगे बिल्कुल, ठीक है। वीडियो को कंप्लीट देखें, उसके बाद ही आपका डिसीजन होना चाहिए, को जो भी डिसीजन होगा वो। पहले कोई भी कमेंट वगैरह ना करें, पहले वीडियो कंप्लीट देखें, उसके बाद क्या आपको डिसीजन लेना है। देखिए, आप सभी को पता है जो एलम का नोटिफिकेशन आया हुआ है, सब बच्चों के पास नोटिफिकेशन है, एक एक बच्चे के पास नोटिफिकेशन है। नोटिफिकेशन के अंदर जो बातें लिखी हुई है वो स्पष्ट लिखी हुई है। भी आपके पास जो क्वालिफिकेशन की बात करें तो आईटी आपके पास होनी चाहिए, मिनिमम आईटीआई अगर किसी बच्चे के पास नहीं है तो मैं एक बार दिखा देता हूँ, जस्ट वेट। तो ये नोटिस है, नोटिस के अंदर पूरा मैं आपको दिखा देता हूँ जो भी नोटिफिकेशन इसके अंदर है, ठीक है ना। कैटेगरी नंबर 21 की बात करेंगे हम, ठीक है ना। जो है वो कैटेगरी नंबर 1 है वो तो कंप्लीट हो गई। यहाँ पर हम चर्चा करेंगे कैटेगरी नंबर 21 की। तो ये कौन सी आई है पोस्ट, 13 नंबर कैटेगरी। यहाँ पर नीचे और चलते हैं, जस्ट वेट, थोड़ा सा वेट कीजिए। ये देखिए यहाँ पर ये रही आप सभी के लिए U H B V N L Uttar Haryana Bijli Vitaran Nigam 1307 post assistant lineman re advertisement ये हुई है। और यहाँ पर नीचे देखिए क्या लिखा हुआ है, ये हो गया एज का सब कुछ। तो चलिए यहाँ पर देखिए नीचे असेंशियल क्वालिफिकेशन, असेंशियल का मतलब आप सभी को पता है ज़रूरत के लिए, ठीक है ना, काफ़ी अनिवार्य बातें हैं ये। Matric with two year IT electrician या वायरमैन ट्रेड और having two year vocational course under the trade of lineman और electrician, maintenance and repair of electrical domestic appliance, ठीक है, conducted by director industrial training vocational education Haryana और national apprenticeship certificate awarded under the apprenticeship act 1961 from any institute with a minimum 60% marks in respective of general category, other category candidates having 55% marks of SC category, candidate of Haryana domicile recognized by the state government, ठीक है ना। इसका मतलब आप सभी को पता है, बार बार आपने देख भी लिया होगा कि मिनिमम आपके पास क्वालिफिकेशन है वो आईटी इलेक्ट्रीशियन वायरमैन से आपके पास होनी ज़रूरी है, ठीक है ना। तो ये जो मुद्दा बना हुआ है इतना बड़ा, अब जो डिप्लोमा बीटेक इसके अंदर अप्लाई कर रखा है और उनके सभी के डॉक्यूमेंट भी वेरिफिकेशन हो गए, अभी तक चेयरमैन सर ने एक भी इस मुद्दे पर क्या बात नहीं बताई। डायरेक्ट बस एक पॉइंट वो जानते हैं, पॉइंट जो भी बच्चा उनको पूछेगा बस एक ही पॉइंट जानेंगे कि डिपार्टमेंट क्लियर करेगा सब कुछ, ठीक है ना, डिपार्टमेंट क्लियर करेगा सब कुछ। तो डिपार्टमेंट क्लियर करेगा सब कुछ तो हरियाणा जो HSSC बोर्ड है वो तो फिर कुछ नहीं है, उनको तो फिर नोटिफिकेशन वगैरह बनाना नहीं आता होगा, ठीक है ना। राजस्थान का आपने देख लिया था, राजस्थान का जो नोटिफिकेशन था उस नोटिफिकेशन के अंदर सीधा लिखा हुआ था कि आपके पास अगर डिप्लोमा और बीटेक है you are not eligible for this post, सीधा उसके अंदर लिखा हुआ था अगर आपके पास डिप्लोमा और बीटेक है तो, ठीक है ना। वो मैं आपको और दिखा देता हूँ, जस्ट वेट। ये देखिए राजस्थान का जो नोटिफिकेशन आया हुआ है Technical हेल्पर का, इसमें दो नंबर कॉलम देखिए कि सर्टिफिकेट या फिर diploma of Indian army navy air force consider equivalent to ITI, ये तो इक्विवेलेंट किया जाएगा आईटीआई का लिए, लेकिन यहाँ पर डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग या फिर higher qualification will not be consider equivalent to ITI, यानी कि ये जो हायर क्वालिफिकेशन है या फिर डिप्लोमा है ये आईटीआई के इक्विवेलेंट नहीं होगी। ये मुद्दा सबसे बड़ा बना हुआ है। लेकिन हरियाणा के अंदर पता नहीं क्या कुछ सिस्टम है, ये जो HSSC के चेयरमैन सर है अभी तक ये एक क्वालिफिकेशन निर्धारित नहीं हुई इनसे, बस एक मुद्दा डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट। अब आप सभी साथियों से एक रिक्वेस्ट है, जो साथी इस मुद्दे को क्लियर करना चाहते हैं वास्तव के अंदर, ठीक है ना, कि जो भी नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग वैकेंसी जो कंप्लीट होनी चाहिए, ठीक है, आप सभी ने देख भी लिया होगा, केस के बारे में भी आज फाइल हुई है, ठीक है ना। केस का जो आज नोटिस है वो वायरल हो रहा था, आज ही नोटिस ये वायरल हुआ है, इतने दिन पता नहीं कब केस हुआ कब नहीं हुआ, इसका कोई चर्चा नहीं थी। आज ये केस का नोटिस जो वायरल हुआ है, ठीक है ना, तो इस चीज़ से बचने के लिए हमें क्या है, आप सभी साथियों के लिए वीडियो मैं बना रहा हूँ, ठीक है ना, ताकि जो मेन मुद्दा है, जो क्वालिफिकेशन है, उस पर क्या है बात की जाए, ठीक है। तो देखिए ये फ़ोटो भेजी है काफ़ी बच्चों ने, आप सभी ने भी देख ली होगी इस फ़ोटो के बारे में। तो ये जो चौधरी रणजीत सिंह इलेक्ट्रिक यानी कि विद्युत, अक्षय ऊर्जा और जेल मंत्री, आप सभी को पता है। यहाँ पर देखिए क्या कुछ दिया हुआ है। चौधरी रणजीत सिंह जी का ये कहना है कि मैं कल 24 और 25 फरवरी को अपने निवास स्थान सिरसा पर सुबह से शाम तक लोगों से मिलूंगा। यानी कि आपकी जो भी मांग रहेगी, जो भी आपकी डिमांड है, चेयरमैन सर के पास आपने रख ली, डिपार्टमेंट जो है यूएच का उनके पास हमने आपने रख ली। अब जो ये लास्ट चांस रहेगा अपन सभी का कि चेयरमैन सर के पास आपने रखी है, डिपार्टमेंट आपने रखी है, तो बस एक ही उनका जवाब मिला है कि डिपार्टमेंट जो करेगा वो आ, हम बता देंगे। बताया किसी ने नहीं अभी तक, तो इतना गुप्त पता नहीं क्या काम है ये, ठीक है ना। अब आप सभी साथियों से ये रिक्वेस्ट रहेगी कि सिरसा आप ज़्यादा से ज़्यादा साथी पहुँचे और रणजीत सिंह चौधरी, रणजीत सिंह जी चौटाला है, इनसे मिलना होगा, ठीक है ना। यानी कि हम डेट फिक्स इनमें से कौन सी करेंगे, पच्चीस तारीख हम फिक्स करेंगे, ठीक है। चौबीस तारीख फिक्स नहीं करेंगे क्योंकि आज का दिन, आज ये वीडियो आप शेयर करोगे कल तक पहुंचेगी लगभग बच्चों के पास, कल देखेंगे, उसके बाद जितने ज़्यादा बच्चे हो सके वो सारे क्या है पच्चीस तारीख को आप क्या है सिरसा पहुंचो, ठीक है ना। सिरसा आप सभी को पहुंचना पड़ेगा और वहाँ पर क्या है जो अपनी एप्लीकेशन वगैरह हमें लिखनी है, जो बतानी है, ठीक है ना, वो हम एप्लीकेशन क्या है चौधरी रणजीत सिंह चौटाला जी के पास रखेंगे। अपनी डिमांड जो रहेगी कि इतने दिन हो गए एलम की क्वालिफिकेशन, जो एलम की क्वालिफिकेशन है वो अभी तक जो है हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन से निर्धारित नहीं की गई है, ठीक है। तो ये जो भर्ती जो हो रही है हरियाणा बिजली विभाग के अंदर वो सारा आपके अंडर में है, चौधरी रणजीत सिंह के अंडर में है। तो इसको आप क्या है थोड़ा सा अपने संज्ञान में लीजिए और बच्चों के साथ जो भेदभाव हो रहा है इतना बड़ा वो ना होने दीजिए, और जो भी स्पष्ट जो बात लिखी हुई है एडवर्टाइजमेंट के अंदर उसके हिसाब से क्या है क्लियर वैकेंसी होनी चाहिए, ठीक है। तो इन सब जो चौधरी रणजीत सिंह चौटाला जी है इनके हाथ में सब कुछ है, यानी कि जो बिजली विभाग पूरा इनके अंडर में है, इनके हिसाब से सब कुछ चलता है। तो ये तो बिल्कुल उनको क्या है कुछ ना कुछ इस पर क्या है संज्ञान जरूर लेंगे। तो आप सभी बच्चों से यही रिक्वेस्ट रहेगी कि 25 तारीख को, ठीक है ना, 25 तारीख निर्धारित की गई है, तो 25 तारीख को एलम की क्वालिफिकेशन के लिए सबसे बड़ा जो मुद्दा रहेगा अपना, उसके लिए है क्या है चेयरमैन जो क्या नाम है चौधरी रणजीत सिंह जी से क्या है मिलेंगे। तो आप सभी बच्चे भी क्या है वहाँ पर आएँ, जितने ज़्यादा संख्या में आओगे उतना क्या फ़र्क पड़ेगा इस चीज़ का, और एप्लीकेशन वगैरह क्या है तैयार करवा लेंगे, उसकी कोई चिंता मत करना कोई भी बच्चा, ठीक है। बस आप इस चीज़ को क्या है जितने भी आपके दोस्त कोई भी सर्कल में है सिरसा से जो भी है वो क्या है इस चीज़ को आप पहुँचाओ, ठीक है। तो यही था मुद्दा। बाकी क्वालिफिकेशन हमें क्या है क्लियर करना ज़रूरी है। एलम की ही क्वालिफिकेशन क्लियर नहीं हो रही तो आगे जो जो मान लीजिए एसडीओ की वैकेंसी है, जेई की वैकेंसी है, और जो वैकेंसी आगे है एसए की आएगी, उसमें फिर क्वालिफिकेशन कहाँ कंप्लीट करेंगे ये। तो अभी से क्या है सारे जो बच्चे एक्टिव है, और केस का आप सभी ने देख लिया होगा, ठीक है ना। केस का मुद्दा भी आज बना हुआ था, आज काफ़ी नोटिस वायरल हुआ इस केस का जो है वो, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए भी चर्चा करेंगे। तो 25 तारीख अपने दिमाग में रखें और क्या है बिल्कुल सिरसा पहुँचे, जितने अधिक से अधिक संख्या में बच्चे आ सकते हैं सारे बच्चे आए, ठीक है ना। जो आसपास के तो बिल्कुल ज़रूर आए, दूर से है चलो कोई बात नहीं, दूर से नहीं आ सकते, जो आसपास में है हिसार, फतेहाबाद, भिवानी यहाँ से आसपास में है वो ज़रूर आए, ठीक है ना। तो मिलते हैं next, thank you very much.